हेलो फ्रेंड्स, नमस्कार। मैं हूँ रोली, आप सबका स्वागत है हमारे चैनल Jeera Kitchen में। आज मैं आपको बहुत ही टेस्टी, बहुत ही हेल्दी moongdaal ka chilla banana बताऊंगी, जिसको बनाना बहुत ही ज़्यादा आसान है और बहुत टेस्टी बनकर तैयार होता है। ये प्रोटीन से भरपूर है, तो आप इसे ज़रूर से ट्राई किया कीजिए, क्योंकि बनता भी बहुत जल्दी है। आप रात में ही इसे भिगा दीजिए, आपको जिस क्वांटिटी में चिल्ला बनाना हो, और सुबह अच्छे से धुलकर इसमें अदरक, लहसुन और मिर्च डालकर, थोड़ा पानी डालकर एकदम फाइन पेस्ट बना लीजिए। बिल्कुल जैसे हम डोसा के लिए बनाते हैं बैटर, वैसा बनाना है। तो ये देखिए, हम इसे पीस लिए। इसमें मैं एक छोटी कटोरी के बराबर बेसन डाल दे रही हूँ और स्वाद अनुसार नमक डालकर डोसा के कंसिस्टेंसी का घोल हमें तैयार कर लेना है। तो बस बहुत ज़्यादा इसमें, और इसमें बिल्कुल ये इंस्टेंट बनता है, मतलब इसमें आपको कोई फर्मेंट करने की ज़रूरत नहीं है, कोई इनो या सोडा मिलाने की ज़रूरत नहीं है। बस आप तुरंत मिलाइए, पीसिए, तुरंत बनाइए। तो ये देखिए, तवा गर्म हो गया था, उसमें पानी के छींटे डालकर पोंछ ली। पानी के छींटे डालकर पोंछने से नीचे अच्छे पकड़ता नहीं है और बहुत ही अच्छा डोसा बनकर तैयार होता है। तो बिल्कुल डोसा की तरह हम इसे फैला ले रहे हैं। इस समय फ्लेम को मीडियम रखेंगे, क्योंकि हाई फ्लेम रखेंगे तो नीचे से जल जाएगा और ऊपर से पकेगा नहीं। जब थोड़ा सा लगे कि हाँ पकने लग गया है, तब आप इसमें ऊपर से घी लगा दीजिए, बिल्कुल वैसे जैसे हम पराठे में लगाते हैं। तो ये देखिए, जब आप घी लगा देंगे तो नीचे से अच्छे से सिकना शुरू हो जाएगा। उसके बाद आप इसमें मनपसंद वेजीज डालिए, क्योंकि ये बहुत ही हेल्दी चिल्ला बनकर तैयार होता है। मैं इसमें बारीक कटे हुए प्याज, बारीक कटी हुई ये टमाटर है। अगर आपको मतलब जैसे टमाटर नहीं खाना पसंद है या एक दो सब्जी जो नहीं खाना पसंद है, उसे आप स्किप कर सकते हैं। बारीक कटी हुई शिमला मिर्च सबको अच्छे से डालकर यहाँ पर कद्दूकस किया हुआ थोड़ा सा गाजर डाल दे रही हूँ। सब्जियाँ इसमें एकदम भरपूर अच्छे से पड़ता है। तो ये देखिए, और थोड़ा सा चुकंदर भी मैं डाल दे रही हूँ। और आप चाहें तो बस ऐसे ही इसे पलट लीजिए, क्योंकि ऐसे ही इतनी सारी वेजीज इसमें पड़ चुकी है। लेकिन इसे और भी हेल्दी और टेस्टी बनाने के लिए आप ऊपर से पनीर कद्दूकस कर सकते हैं। तो ये देखिए, आप ऐसे थोड़ा सा चेक कर लीजिए कि पका है कि नहीं नीचे से। तो ये देखिए, एकदम अच्छे से क्रिस्पी हो गया है, पक गया है। तो हम इसे ऐसे फोल्ड कर लेंगे, क्योंकि हमें इसे पीसेस में कट करना है।
तो ये देखिए सुपर टेस्टी, आप चाहे इसे मूंग दाल का चिल्ला बोलें या फिर डोसा भी बोल सकते हैं, लेकिन इसमें आलू की ज़रूरत नहीं पड़ती, बस वेजीज डालिए और यकीन मानिए बच्चों को भी बहुत ज़्यादा पसंद आता है। तो अब मैं आपको पनीर वाला भी बनाकर दिखा रही हूँ। सेम वैसे ही बनता है, सारी सब्जियाँ पड़ेंगी, बस ऊपर से कद्दूकस करके पनीर डाल देंगे, जिससे और भी हेल्दी और टेस्टी बन जाएगा। तो सेम लेयरिंग करना है। आप इसे बच्चों के टिफ़िन में देंगे ना, उन्हें बहुत ज़्यादा पसंद आता है। सबसे बड़ी बात इसकी ये है ना कि ये जब चिल्ला मैं बनाई थी तो बिना मतलब बिना चटनी के हम लोग खाए थे, लेकिन बहुत टेस्टी बना था और चटनी की ज़रूरत भी नहीं लग रही थी। आप चाहें तो इसके साथ और कोई और चटनी, जैसे वो मूंगफली और कच्ची गरी वाली चटनी नहीं बनाना चाहते हैं तो बिल्कुल स्किप कर दीजिए। टमाटो सॉस चाहें तो ले सकते हैं, चाहें तो वो भी नहीं, क्योंकि ये ऐसे ही बहुत टेस्टी लगती है। तो देखिए मैं पनीर वाला डोसा भी आपको यानी चिल्ला बनाकर दिखा दे रही हूँ। बिल्कुल एकदम अच्छे से पक गया है, बिल्कुल भी कच्चा नहीं है, बिल्कुल क्रिस्पी बना है। तो सेम स्टाइल से मैं बना ली। तो ये देखिए आप इसे इसे बीच से कट करके एकदम हाथ में उठाकर ऐसे ही एंजॉय करें। वीडियो पसंद आएगा तो प्लीज़ मेरे वीडियो को लाइक, शेयर, मेरे चैनल को सब्सक्राइब करना बिल्कुल मत भूलिएगा। सब्सक्राइब करने के बाद बगल में जो बेल आइकन है उसे प्रेस कर लीजिएगा ताकि मेरे वीडियो का नोटिफिकेशन सबसे पहले आपके पास पहुंचे। तो एंजॉय करें। Thank.